भ्रष्टाचार निरोधी एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्था प्रवर्तन निदेशालय, इससे सबसे ज्यादा चर्चा ED की होती है और एक बार ED का नाम सुन के अच्छे अच्छों का पसीना निकल आता है। तो आखिरकार ED है क्या? आज के सेशन में मैं आपको ED से जुड़े हुए जितने भी महत्वपूर्ण पक्ष हैं सारे के सारे बताऊंगा। देखिए, ED का जो आरंभ होता है आपका निदेशालय की जो उत्पत्ति होती है 1 मई 1956 को हुई थी। पहले एक अधिनियम था आपका विदेशी मुद्रा विनियमन अधिनियम 1947, फेरा बोलते हैं इसको। फेरा और फेमा के बारे में मैंने आप लोगों को पढ़ा रखा है इकोनॉमी की क्लास में, ठीक है। तो आप लोग यदि इकोनॉमी की क्लास में मेरे जुड़े हुए हैं तो वहां पे फेरा और फेमा दोनों अधिनियमों को समझ लीजिएगा। बाकी अभी थोड़ा सा फेमा वगैरह के बारे में मैं बता दूंगा। तो 1956 में जो हमारा विदेशी मुद्रा विनियमन अधिनियम 1947 था, उस फेरा 47 भी बोलते हैं इस अधिनियम को, उसके तहत जो विनियमन नियंत्रण कानून के उल्लंघन से निपटते हुए मामलों को लेकर के आर्थिक मामलों के विभाग के अंतर्गत एक प्रवर्तन इकाई के तौर पर इसका गठन किया गया था शुरुआत में, ठीक है। अभी वर्तमान में ये वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग का हिस्सा है। ये वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग <coughs> विभाग का हिस्सा है और भ्रष्टाचार निरोधी संगठन के तौर पे काम करता है। फेमा जो अभी वर्तमान में कानून है, है ना, विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम फेमा 1999 में पारित हुआ था और फिर सन 2000 से लागू हो गया था। इसके अलावा एक धन की रोकथाम अधिनियम है आपका, ठीक है, मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर के, इन दोनों प्रावधानों को लेकर के काम करता है ये। एक तो विदेशी मुद्रा ओवरऑल भ्रष्टाचार नियंत्रण पे काम करने वाली संस्था है। इसके ऊपर कई सारे आरोप लगते हैं कि ये सरकार के निर्देशों के अनुसार चलती है ED, है ना, सरकार को जो है जब किसी को घेरना होता है ED लगा देती है। तो देखिए, सबसे पहली बात यह है कि घोटाले भी बड़े-बड़े होते हैं और राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हुए लोग भी होते हैं, बहुत सारे बिजनेसमैन, व्यापारी वर्ग भी होते हैं। तो विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम से जुड़ा हुआ कोई भी मामला होगा वहां पे ED कार्रवाई करती है। सबसे ज्यादा आलोचना के शिकार भी यही होती है संस्था। एक तो अधिनियम आपका ये है वर्तमान में, पहले फेरा हुआ करता था, फेमा हो चुका है। दूसरा अधिनियम आपका जो है धन की रोकथाम अधिनियम 2002 है, धन की रोकथाम अधिनियम 2002, ये दोनों अधिनियमों को लेकर के काम करती है ED, ठीक है। दोनों अधिनियमों को लेकर के काम करती है, इसके प्रावधानों को लागू करने का प्रयास करती है। इसमें जो कर्मचारी होते हैं बहुत सारे प्रतिनियुक्ति पर आते हैं, डेपुटेशन पे आते हैं। जितनी भी भारत की बड़ी-बड़ी जांच एजेंसियां जैसे सीबीआई है, है ना, जैसे आईबी है, जैसे एनआईए है, बहुत सारी सीमा शुल्क से जुड़ी हुई हमारी एजेंसियां हैं, केंद्रीय उत्पाद शुल्क से जुड़ी हुई जो अधिकारी हैं, आयकर डिपार्टमेंट के बहुत सारे अधिकारी हैं, जो हमारे पुलिस विभाग हैं उसके जुड़े हुए आईपीएस अधिकारी हैं, उन सभी से, उन अधिकारियों से प्रतिनियुक्ति पर, डिपुटेशन पर वो अधिकारी जो है ED पर आते हैं, जिनका रिकॉर्ड बहुत अच्छा होता है, तो वो जो है इसमें आकर के अपनी सेवाएं देते हैं। तो आप इस हिसाब से देखें तो यहाँ पे बहुत ही अच्छे बैकग्राउंड के ऑफिसर्स होते हैं। और ओवरऑल जो इनका काम होता है, ठीक है, इनका काम है कि विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम 1999 के प्रावधानों से जुड़े हुए कोई भी उल्लंघन होता है उसकी जांच करना, और उससे जुड़े हुए कोई भी व्यक्ति होता है, कोई भी दोषी निकलता है तो उसको जांच करके उससे जुड़े हुए जो है मामलों पे उस पे ऊपर जुर्माना लगाना, कार्रवाई करना। मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर जो आपका अधिनियम है, धन शोधन, अवैध धन, यहाँ पे धन शोधन, धन शोधन <coughs> धन शोधन यानी मनी लॉन्ड्रिंग, विदेशी मुद्रा का कई बार जो है भारत के अंदर जो है अवैध तरीके से प्रवेश होता है, इसको हम बोलते हैं पीएमएलए एक्ट, पीएमएलए, ठीक है। तो धन शोधन से जुड़े हुए कोई भी मामले हैं, मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े हुए कोई भी मामले हैं, उन मामलों के अपराधों की जांच करना, है ना, और यदि जांच में कोई दोषी पाया जाता है तो संपत्ति की कुर्की करना, जब्ती करना, है ना, अपराधियों के खिलाफ मुकदमे दर्ज कराना, बहुत सारी चीजें काम करता है, ठीक है। तो और इससे पहले जो फेरा अधिनियम था उससे जुड़े हुए भी कोई मामले यदि पहले के पड़े हुए हैं, उन मामलों को भी देखना, उसके खिलाफ भी जुर्माना लगाना। कोई भी अपराधी भाग गया है, भगोड़े अपराधी, एक अधिनियम और आपका भगोड़ा आर्थिक अपराधी अधिनियम 2018, भगोड़ा जैसे आपका विजय माल्या है, भगोड़ा आर्थिक अपराधी, भगोड़ा आर्थिक अपराधी अधिनियम 2018, इस अधिनियम के तहत भी ये काम करती है ED, ठीक है। तो एक अधिनियम आपका 2018 में बना, जो भारत से भाग गए हैं, जैसे कि विजय माल्या का नाम सुना है आप सभी ने, नीरव मोदी के बारे में आप सभी जानते हैं, ठीक है। तो इनसे मामलों को भी देखने का काम यही करते हैं, है ना। फिर वो अदर कंट्रीज में चले जाते हैं, वहां पे बाकायदा जो है फिर वहां के कोर्ट वगैरह में कार्रवाई चलती है और फिर प्रत्यर्पण संधि के माध्यम से भारत लाया जाता है उनको। तो भगोड़े अपराधियों को दंडित करना, है ना, और जो है भारतीय न्याय प्रक्रिया के बाहर चले जाते हैं ना ये लोग। भारत से भागने का पीछे का कारण क्या है कि भारतीय न्यायालयों के अधिकार क्षेत्र से बाहर चले जाना और वहां पे कानूनी प्रक्रिया के बचने के उपाय खोजते रहते हैं, तो उन उपायों को लेकर ED पूरा पूरा काम करती है। इसके अलावा अन्य कई सारे मामले जो धन से जुड़े हुए हैं, अवैध धन से, भ्रष्टाचार से जुड़े हुए बड़े बड़े मामलों को लेकर के भी ED काम करती है, ठीक है। तो मल्टीपल अधिनियम है, विदेशी मुद्रा <coughs> प्रबंधन अधिनियम फेमा, विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम फेमा और फेरा, ये दोनों अधिनियम है आपके। मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर, धन शोधन को लेकर कोई अधिनियम है, धन शोधन निवारक अधिनियम है, या भगोड़ा आर्थिक अपराध अधिनियम है, कोई भी अधिनियम है जिन अधिनियमों के तहत कोई भी व्यक्ति दोषी पाया जाता है उन पे काम कौन करती है? प्रवर्तन निदेशालय। तो इस आधार पे आप देखेंगे तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्था में से एक हो जाती है, ठीक है। मुख्यालय इसका कहां पे है? दिल्ली में है। प्रवर्तन निदेशालय का मुख्यालय कहां पर है? दिल्ली में। इसके अलावा इसके कई सारे रीजनल ऑफिस हैं, जैसे कि मुंबई में, जैसे कि चेन्नई में, जैसे कि चंडीगढ़ में, जैसे कि कोलकाता में, जैसे कि दिल्ली में। पांच टोटल क्षेत्रीय रीजनल कार्यालय हैं और नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है, ठीक है। और इसके जोनल ऑफिस कई सारे हैं, मतलब कई जगहों पे जोनल ऑफिस भी बना है, रीजनल ऑफिस है, जोनल ऑफिस है और जो है उप जोनल मतलब सब जोनल डिवीजन भी है इसके, तो कई सारे जो है इसके, ठीक है। अब यहां पे यदि हम बात करें, इसके पास बहुत सारी पावर्स हैं और पावर्स इसको फेमा एक्ट के तहत ही मिला है। जो भी फेमा एक्ट है या फिर धन शोधन मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर कानून प्राप्त है, जो भी काला धन है जिनके पास भी, जो भी अवैध तरीके से धन को कमा रहे हैं, उन व्यक्तियों को गिरफ्तार करना, उन पे मुकदमा चलाना, उन पे जो है आपराधिक कृत्यों के प्रति संपत्ति को जब्त करना, कुर्की करना, ये सारे काम जो है इनके पास हैं, ठीक है। तो ये तो ओवरऑल इसके बारे में जानकारी है। मैंने आपको बताया कि इसमें जो अधिकारी हैं वो सारे के सारे प्रतिनियुक्ति पे आते हैं, आरबीआई से भी डेपुटेशन पे आते हैं बहुत सारे अधिकारी, पुलिस प्रतिष्ठानों से बहुत सारे अधिकारी आपके यहाँ पर आते हैं, भारतीय राजस्व सेवा यानी कि आईआरएस से बहुत सारे अधिकारी आते हैं, आईपीएस बहुत सारे अधिकारी होते हैं, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव ias अधिकारी भी ED पे जाते हैं। तो कल के दिन यदि आप भगवान ने आप लोगों को सिलेक्ट करा दिया, ईश्वर करे आप लोग सिलेक्ट हों, अच्छा आपका बैकग्राउंड है, एक लंबे एक्सपीरियंस के बाद जब आप जो है 10 साल 15 साल 20 साल की नौकरी कर चुके होंगे, उसके बाद आपको मौका मिल सकता है ED में जाने के लिए। फिर आपसे लोग थर-थर कांपने लग जाएंगे, ठीक है। ED का नाम सुनते ही अच्छे अच्छों के पसीने छूट जाते हैं और उन्हीं का पसीना छूटता है जो अपराधों में संलिप्त होते हैं, ED उन्हीं के पास जाती है। और आज के टाइम पे देखो राजनीतिक दल के साथ साथ बहुत सारे बिजनेस व्यापारी जो अनएथिकल एक्टिविटीज करते हैं, पता चला चुनाव लड़ने के पहले कुछ पैसा ही नहीं था, चुनाव के बाद पता नहीं कितनी संपत्ति हो गई, तो भाई कैसे हो गई, कोई ना कोई तो भ्रष्टाचार है ही है ही है। तो ED को लेकर के मामले आते हैं। विपक्षी पार्टियां कहती हैं कि राजनीतिक पार्टियां जो है दुरुपयोग करती हैं ED का, ठीक है, जो सत्ता वाली पार्टी होती है वो उसका दुरुपयोग करती है, ये भी जो है डिस्कशन होता है। तो चलिए विजय माल्या को नहीं जानते क्या आप लोग? विजय माल्या भैया कौन नहीं जानता है? किंगफिशर का नाम सुना होगा ना आपने, किंगफिशर। <coughs> और एक समय वो प-, कौन सी टीम थी, बंगलुरु की टीम जो थी आपकी आरसीबी, उसके मालिक भी रह चुके हैं, सांसद भी थे राज्यसभा के विजय माल्या, बहुत बड़े उद्योगपति थे। एयरलाइन से लेकर के लिकर भी इनकी बहुत सारी आती थी, हर एक सेक्टर पे थे, एयरलाइन चलती थी, लिकर थी और, अ, क्रिकेट टीम थी, बहुत बड़े उद्योगपति कारोबारी थे। लेकिन समय रहते जो है इनका सूरज ढल गया और ये भाग गए यहाँ से। उस समय राज्यसभा संसद हुआ करते थे, तो यहाँ से भगोड़े साबित हो गए। ठीक है, हेडिंग डाल लीजिए, प्रवर्तन निदेशालय, लिख लो, छापो, छापना चालू करो। ED पे भी हमला होता है, बिल्कुल हो सकता है, है ना। पश्चिम बंगाल वाला मामला आप लोगों ने देखा ही था, तो वो तो चीजें सब राजनीतिक हैं, ठीक है, राजनीतिक प्रेरणा से जुड़ी हुई हैं। <coughs> चलिए लिखिए, प्रवर्तन निदेशालय एक अनुशा-, बहु अनुशासनात्मक संगठन है। प्रवर्तन निदेशालय एक बहु अनुशासनात्मक संगठन है। प्रवर्तन निदेशालय एक बहु अनुशंसा-, अनुशासनात्मक संगठन है। प्रवर्तन निदेशालय एक बहु अनुशासनात्मक संगठन है जो वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग का हिस्सा है। <coughs> जो वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग का हिस्सा है। जो वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग का हिस्सा है, का हिस्सा है। इस निदेशालय की उत्पत्ति 1 मई 1956 को हुई थी। इस निदेशालय की उत्पत्ति 1 मई दो हजार उन्नीस सौ छप्पन को हुई थी, जब विदेशी मुद्रा विनिमय अधिनियम, जब विदेशी मुद्रा फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट, इसी को फेरा बोलते हैं, विदेशी मुद्रा विनिमय अधिनियम, ब्रैकेट में लिख लीजिएगा फेरा, F E R A, फेरा, विदेशी मुद्रा विनिमय अधिनियम 1947 के तहत, उन्हें अब फेरा नहीं रहा, अब फेमा हो चुका है, है ना, फेरा की जगह रेगुलेशन की जगह मैनेजमेंट हो चुका है। ठीक है, अभी मैं लिखवा दूंगा फेमा क्या चीज है, बाकी एक बार इकोनॉमी की क्लास में डिटेल में जाके देख लेना। विदेशी मुद्रा विनिमय अधिनियम 1947 के तहत, विनिमय नियंत्रण कानून के उल्लंघन से निपटने के लिए, विनिमय नियंत्रण कानून के उल्लंघन से निपटने के लिए आर्थिक मामलों के विभाग में, आर्थिक मामलों के विभाग में एक प्रवर्तन इकाई का गठन किया गया। आर्थिक मामलों के विभाग में एक प्रवर्तन इकाई का गठन किया गया। आर्थिक मामलों के विभाग में एक प्रवर्तन इकाई का गठन किया गया। इस इकाई का नेतृत्व एक कानूनी सेवा अधिकारी द्वारा किया जाता है। इस इकाई का नेतृत्व मतलब कि प्रवर्तन निदेशालय का नेतृत्व महानिदेशक होते हैं, डायरेक्टर होते हैं इसमें, ED के जो डायरेक्टर हैं। इस <coughs> इकाई का नेतृत्व एक कानूनी सेवा अधिकारी द्वारा किया जाता था। प्रवर्तन निदेशालय अधिकारी के रूप में, प्रवर्तन निदेशालय अधिकारी के रूप में <clears throat> विभिन्न संस्थानों से प्रतिनियुक्ति पर आए अधिकारियों के अलावा <clears throat> प्रवर्तन निदेशालय विभिन्न संस्थानों से आए प्रतिनियुक्ति पर अधिकारियों के अलावा अधिकारियों के अलावा सीधी भर्ती द्वारा कर्मियों की नियुक्ति करता है। सीधी भर्ती द्वारा कर्मियों की नियुक्ति करता है। सीधी भर्ती द्वारा कर्मियों की नियुक्ति करता है। विभिन्न प्रतिष्ठानों के अंतर्गत, विभिन्न प्रतिष्ठानों के अंतर्गत विभिन्न जांच एजेंसियों से, विभिन्न जांच एजेंसियों से, विभिन्न प्रतिष्ठानों के अंतर्गत विभिन्न जांच एजेंसियों से, विभिन्न जांच एजेंसियों से भारतीय राजस्व सेवा के अधिकारी, भारतीय राजस्व सेवा के अधिकारी, भारतीय राजस्व सेवा के अधिकारी, भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारी, भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी, भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी, आयकर विभाग, आयकर विभाग आदि विभिन्न विभागों से अधिकारी प्रतिनियुक्ति पर नियुक्त करते हैं। प्रतिनियुक्ति का मतलब होता है डेपुटेशन, है ना।
एक अच्छे रिकॉर्ड के रहते हुए आपको डेपुटेशन पे भी भेजा जाता है। जैसे बहुत सारे लोग सीबीआई में भी डेपुटेशन में जाते हैं, कई सारे पद आपके प्रतिनियुक्ति पर चले जाते हैं। तो जो बड़े-बड़े अधिकारी ऑफिसर्स होते हैं वो डेपुटेशन पर दूसरे बड़े डिपार्टमेंट पर भी भेज दिया जाता है। जैसे मान लीजिए कल के दिन आपका सिलेक्शन हो जाता है और आपने अपना कैडर राजस्थान कैडर मान लीजिए ले लिया, राजस्थान कैडर, गुजरात कैडर या फिर उत्तर प्रदेश कैडर, जो भी कैडर आपने लिया, तो जब आपको डेपुटेशन पे भेजा जाएगा किसी भी डिपार्टमेंट पे, तो वहां पर आप, जैसे मान लीजिए दिल्ली में आपकी सीबीआई है, आपको सीबीआई पे भेज दिया गया, ED पे भेज दिया गया एक अच्छे रिकॉर्ड के तहत आपके, और बहुत ज्यादा लंबे समय के लिए नहीं आपको भेजा जाएगा, मान लीजिए तीन साल चार साल बस, उसके बाद फिर ताकि किसी तरीके से कोई भी, तो एक परमानेंट अधिकारी नहीं होते, डेपुटेशन पे अधिकारी आते हैं और ये बहुत ही उच्च स्तरीय मतलब स्किल्ड प्राप्त अधिकारी होते हैं, ठीक है, जो एक अच्छा रिकॉर्ड है जिनका और जिन्होंने काम को, गुणवत्ता को बेहतर बना के रखा है। तो ये भी जो है आप लोग एक बार देख लीजिएगा। देखो <clears throat> सम्मन <coughs> सम्मन होता है ED का बुलावा। जब भी कोई भी केस दर्ज होगा, कोई भी सम्मन भेजता है, जैसे कोर्ट भी सम्मन भेजती है ना, जैसे मान लीजिए कोई केस हो गया तो कोई भी केस में कोर्ट क्या करेगी, सम्मन भेजेगी, है ना। मान लीजिए केस हुआ, पुलिस ने चार्जशीट दाखिल कर ली, और जब पुलिस चार्जशीट दाखिल करती है उसके बाद मामला जो है कोर्ट में चलता है, और कोर्ट में यदि आप उपस्थित नहीं हुए तो सम्मन आपके पास आएगा, तो सम्मन में आपको जाना चाहिए। यदि नहीं जाते तो दूसरा सम्मन आएगा, दूसरा भी नहीं जाएगा तीसरा सम्मन आएगा। हो सकता है सम्मन में आपको फिर जो है पुलिस ने, पुलिस को बोला गया भैया जाओ गिरफ्तार करके लाओ इसको, ये अब उपस्थित नहीं हो रहा है। तो सम्मन मतलब एक तरीके से बुलावा पत्र, और जब आप नहीं पहुंचोगे, आप बार बार सम्मन को इग्नोर करोगे, तो निश्चित तौर पे फिर आपको, आपके ऊपर कार्रवाई होगी, ED जो है आपको गिरफ्तार कर सकती है। ED हो, पुलिस डिपार्टमेंट हो, कोई भी हो, तो सम्मन में जाना चाहिए। कोर्ट का सम्मन आए, ED का कोई भी, तो वो चीज में उपस्थित होना अनिवार्य होता है, ठीक है। चलिए वहां पे हम बाद में बात करेंगे, अभी यहां पे हम दूसरे मुद्दे पे हैं। तो प्रवर्तन निदेशालय के बारे में मैं आपको बता रहा था कि यहां पे डेपुटेशन पे अधिकारी विभिन्न विभिन्न संस्थानों से जाते हैं, ठीक है। आगे लिखिए, यह बहुआयामी संगठन, यह बहुआयामी संगठन की भूमिका में, यह एक बहुआयामी संगठन की भूमिका में के भूमिका में निम्न कानूनों को लागू करता है। कुछ कानून है, लिख लीजिए। नंबर एक, निम्न कानूनों को लागू करता है, लिखिए। नंबर एक, विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट।
विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम यह एक नागरिक कानून जो निदेशालय को अर्ध न्यायिक शक्तियां देता है। तो पहला तो आपका फेमा है, फेमा के तहत इसको पावर मिलती है, ठीक है, विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम फेमा, ठीक है। तो देखिए पहले फेरा हुआ करता था, विदेशी मुद्रा रेगुलेशन एक्ट होता था। 1999 में इसको जो है चूंकि भारत में एलपीजी रिफॉर्म हुए तो इसके बाद इसकी जगह पे फेमा लेकर के आया गया। तो विदेशी व्यापार को, विदेशी भुगतान को सुविधाजनक बनाने के लिए विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम आपका जो है लाया गया था, ठीक है। अल्टीमेट इसका गोल यही है कि देश के विदेशी व्यापार को बेहतर किया जाए, विदेशी भुगतान को बेहतर किया जाए और भारत में विदेशी मुद्रा बाजार को व्यवस्थित विकास किया जाए। इस दृष्टिकोण से यह अधिनियम लाया गया था। और ये जो है भारतीय रिजर्व बैंक जो है के द्वारा विदेशी मुद्रा संबंधी लेन देनों को विनियमित करता है, है ना। तो इसके लिए एक विदेशी मुद्रा नियंत्रण विभाग भी बनाया गया है और जो है ये जो है विदेशी मुद्रा विभाग आपका है, उसके तहत जो है पूरा का पूरा विदेशी मुद्रा जो भारत में फॉरेक्स जो रिजर्व है या फॉरेक्स आपका एक्सचेंज होता है उसको लेकर रेगुलेशन ये पूरा का पूरा एक्ट करता है, ठीक है, फेमा। इसके बारे में विस्तृत जानकारी इकोनॉमी वाली क्लास को एक बार देख लीजिएगा, वहां पे आपको मिल जाएगी। वहां पे मैंने डिटेल से विदेशी व्यापार में आपको पढ़ाया है कि फेमा क्या है, किस तरीके से फेमा का वहां पे रोल होता है, ठीक है। अब यहां पे आगे लिखिए, आप आगे लिखिए, पहला तो है विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम। लिखिए यह एक नागरिक कानून है, यह एक नागरिक कानून है जो कि प्रवर्तन निदेशालय को अर्ध न्यायिक शक्तियां देता है, अर्ध न्यायिक शक्तियां देता है। थोड़ा सा फेमा के बारे में भी दो लाइन लिख लीजिए। अर्ध न्यायिक शक्तियां देता है, <coughs> अर्ध न्यायिक शक्तियां देता है। यह अधिनियम 1999 में पारित हुआ तथा 1 जून 2000 से लागू हुआ। यह अधिनियम 1999 में पारित हुआ तथा 1 जून सन 2000 से लागू हुआ। इस अधिनियम का उद्देश्य इस अधिनियम का उद्देश्य विशेष विदेशी व्यापार और भुगतान को सुविधाजनक बनाना, विदेशी व्यापार एवं भुगतान को सुविधाजनक बनाना, विदेशी व्यापार एवं सुविधाजनक को विदेशी व्यापार और भुगतान को सुविधाजनक बनाना तथा भारत में विदेशी मुद्रा बाजार के भारत में विदेशी मुद्रा बाजार के व्यवस्थित विकास और अनुरक्षण को बढ़ाना है। भारत में विदेशी मुद्रा बाजार के व्यवस्थित विकास और अनुरक्षण को बढ़ाना है, को बढ़ाना है। को बढ़ाना है, ठीक है।
चलिए, तो एक तो आपका ये हो गया, ठीक है, विदेशी मुद्रा, एक कानून आपका ये है जो ED देखती है। दूसरा कानून लिख लीजिए आगे, इसी के आगे पैराग्राफ चिन्ह के, यह निदेशालय यानी प्रवर्तन निदेशालय इस कानून से, इस कानून के उल्लंघनों की, इस कानून के उल्लंघनों की जांच करने के साथ ही, इस कानून के उल्लंघनों की जांच करने के साथ ही दोषियों पर जुर्माना भी लगाता है, दोषियों पर जुर्माना भी लगाता है। तो एक कानून ये हो गया। दूसरा लिखे, धन शोधन निवारण अधिनियम, prevention of money laundering act, PMLA बोलते हैं इसको हम। दूसरा अधिनियम है PMLA, prevention of money laundering अधिनियम। एक हो गया फेमा और दूसरा हो गया पीएमएलए। ये दो अधिनियमों पे ज्यादा काम करता है। फिर एक आपका आर्थिक तौर पे भगोड़े जो है, लिख लीजिए। इसके बाद दूसरा धन शोधन निवारण अधिनियम, यह एक आपराधिक कानून है, यह एक आपराधिक कानून है जो निदेशालय को, जो निदेशालय को, जो निदेशालय के अधिकारियों को अंतिम रूप से जांच पड़ताल करने, जो निदेशालय के अधिकारियों को अंतिम रूप से जांच पड़ताल करने, पूछताछ करने, जुर्माना लगाने का अधिकार देता है। पूछताछ करने, जुर्माना लगाने का अधिकार देता है। यह कानून अधिकारियों को काला धन के कारोबार में लिप्त व्यक्तियों को गिरफ्तार करने, यह कानून अधिकारियों को काला धन के व्यापार, मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब समझते हैं, है ना, ब्लैक को व्हाइट में करना, ब्लैक व्हाइट में कन्वर्ट करना, ब्लैक मनी से जुड़ा हुआ जितना भी मामला है, धन शोधन इसी को बोला जाता है। हवाला के माध्यम से बड़े स्तर पे मनी लॉन्ड्रिंग की जाती है। देखो हवाला के एजेंट होते हैं जो कि पूरे दुनिया भर में दो माध्यम है। यदि हमें पैसा विदेश भेजना है, मान लीजिए आप विदेश में पढ़ रहे हैं, ठीक है, अमेरिका में, अब आपको भारत में पैसा भेजना है, रेमिटेंस भेजना है, तो एक माध्यम क्या है, आरबीआई के थ्रू आप आए, है ना, आप बकायदा अकाउंट के थ्रू जो है पैसा अपने घर वालों को भेजें, तो आरबीआई के रेगुलेशन में रहेगा, उसमें आरबीआई का कुछ चार्ज जाएगा, पैसा कटेगा आपका, है ना, कुछ आपके चार्जेस होते हैं वो कटेंगे। दूसरा माध्यम यह है कि बहुत सारे एजेंट फैले हुए हैं, वो यही काम कर रहे हैं हवाला का। आपने क्या किया, किसी हवाला एजेंट से आप अमेरिका में मिले और उसको आपने पैसा दे दिया, ठीक है, उस एजेंट ने भारत में किसी एजेंट को फोन कर दिया, उसने आपके गार्जियन को पैसा दे दिया, तो ये क्या हो गया, बाईपास कर दिया आपने रूट को, है ना। तो ये क्या हो गया, आपका पैसा जो है हवाला के थ्रू आया और ये पूरी तरीके से ब्लैक है पैसा, क्योंकि ये सरकार की निगरानी से बच बचा के आता है। बहुत बड़े स्तर पे पैसा जो है आपका हवाला के माध्यम से उपयोग किया जाता है। आप लोगों ने देखा हो, एक मूवी आई थी पुष्पा, पुष्पा मूवी में वो दिखाया गया है कि वो जाता है, नोट लेकर के जाता है, है ना। हवाला वाले कैसे पैसे देते हैं, एक एजेंट दूसरे एजेंट को एक नोट को मान लो फाड़ के दे दिया, अब आपको पता है उस नोट का एक ही नंबर होता है, तो वो आधी नोट दूसरे को वो देगा, बाद में दोनों नोटों को जोड़ के देखता है, यदि दोनों नोटें जुड़ रही हैं इसका मतलब वो फिर वो पैसा दे देता है। तो हवाला मतलब बहुत आ, मतलब पता ही नहीं चलेगा। और ये भी बहुत, तो इस सब पे काम करती है ED. यदि कोई भी ब्लैक मनी का काम हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, तो ED उस पर कार्रवाई करेगी। लिखिए, यह कानून अधिकारियों को काला धन के कारोबार में लिप्त व्यक्तियों को, यह कानून अधिकारियों को काला धन के कारोबार में लिप्त व्यक्तियों को गिरफ्तार करने, मुकदमा चलाने के अलावा, गिरफ्तार करने, मुकदमा चलाने के अलावा आपराधिक कृत्यों से प्राप्त संपत्तियों, आपराधिक कृत्यों से प्राप्त संपत्तियों को जब्त करने का भी अधिकार देता है, को जब्त करने का भी अधिकार देता है। अभी क्या नाम था, सुकेश करके एक पर्सन थे जो कई सारी फिल्म इंडस्ट्री के एक्टर एक्ट्रेस को भी उन्होंने फंसाया था इस मैटर पे, अभी भी है शायद ED में मामला चल रहा है। <coughs> दिल्ली सरकार को भी घेरे में लिया गया जब से शराब नीति आई दिल्ली में, तो आपने देखा होगा जो बड़े-बड़े जो है दिल्ली के मंत्री थे, उन मंत्रियों को गिरफ्तार कर लिया गया। राज्यसभा के मेंबर्स को, संजय सिंह जी को गिरफ्तार किया गया, मनीष सिसोदिया जी को गिरफ्तार किया गया। तो मतलब ED कार्रवाई करती है और विपक्ष हमेशा इस पे लगाता रहता है कि जब भी सरकार सत्ता पक्ष को दबाना होता है, आवाज दबानी होती है, तो ED को छापा डलवा देते हैं। कई मामले सही भी होते हैं और कुछ मामले जो है हो सकता है कि ऐसे मामले भी होते हैं। ठीक है, तो आगे लिखिए, गिरफ्तार करने, मुकदमा चलाने के अलावा आपराधिक कृत्यों से प्राप्त संपत्ति को जब्त करने का अधिकार भी देता है। ठीक है, तो ये हो गया। नेक्स्ट, प्रवर्तन निदेशालय, प्रवर्तन निदेशालय नई दिल्ली, <coughs> प्रवर्तन निदेशालय का मुख्यालय नई दिल्ली में है। <coughs> प्रवर्तन निदेशालय का मुख्यालय नई दिल्ली में है। प्रवर्तन निदेशालय का मुख्यालय नई दिल्ली में है, नई दिल्ली में है, जिसके प्रमुख, जिसके प्रमुख प्रवर्तन निदेशालय प्रमुख होते हैं। इसमें मतलब डायरेक्टर होते हैं आपके, प्रवर्तन निदेशालय प्रमुख होते हैं। प्रवर्तन निदेशालय में प्रवर्तन निदेशालय में विशेष निदेशकों के नेतृत्व में, विशेष निदेशकों के नेतृत्व में मुंबई, चेन्नई, चंडीगढ़, कोलकाता और दिल्ली में पाँच क्षेत्रीय कार्यालय भी हैं। तो मुख्यालय इसका हेड ऑफिस कहां पे है? नई दिल्ली में। और जोनल ऑफिस, रीजनल ऑफिस भी हैं इसके, ठीक है। मुंबई, चेन्नई, चंडीगढ़ और कोलकाता और दिल्ली में पाँच क्षेत्रीय कार्यालय हैं। तो रीजनल ऑफिस भी है दिल्ली में और जोनल ऑफिस भी है, वो हेड ऑफिस भी है। तो एक मुख्यालय होता है आपका, हेडक्वार्टर या हेड ऑफिस आपका, वो दिल्ली में है, नई दिल्ली में। और बाकी मुंबई, चेन्नई, चंडीगढ़, कोलकाता और दिल्ली में पाँच क्षेत्रीय कार्यालय है, रीजनल ऑफिस है। इसके अलावा भारत के विभिन्न क्षेत्रों में जोनल ऑफिस भी हैं, जोनल ऑफिस भी हैं, जोनल तथा उप जोनल कार्यालय हैं, ये लिख लीजिए। भारत के विभिन्न क्षेत्रों में जोनल तथा उप जोनल कार्यालय हैं, <clears throat> जोनल तथा उप जोनल कार्यालय हैं, जोनल तथा उप जोनल कार्यालय हैं, उप जोनल कार्यालय हैं, जोनल तथा उप जोनल कार्यालय हैं, ठीक है। यह <clears throat> प्रवर्तन निदेशालय भगोड़े आर्थिक अपराधी अधिनियम 2018 के तहत, प्रवर्तन निदेशालय भगोड़े आर्थिक अपराधी अधिनियम 2018 के तहत, भगोड़े आर्थिक अपराधी अधिनियम 2018 के तहत हर तरीके की घटनाएं होती हैं। भगोड़े आर्थिक अपराधी अधिनियम 2018 के तहत भारत से भागे लोगों के मामलों को भी प्रवर्तन निदेशालय ही देखता है। भारत से भागे हुए लोगों के मामले भी प्रवर्तन निदेशालय देखता है, जिसके तहत जिसके तहत भगोड़े आर्थिक अपराधियों को दंडित करना, भगोड़े आर्थिक अपराधियों को दंडित करना, जो भारतीय न्यायालयों के अधिकार क्षेत्र से बाहर, जो भारतीय न्यायालयों के अधिकार क्षेत्र से बाहर रहकर कानून की प्रक्रिया से बचने का उपाय खोजते हैं, जो भारतीय न्यायालयों के अधिकार क्षेत्र से बाहर रहकर कानून की प्रक्रिया से बचने का उपाय खोजते हैं, कानून की प्रक्रिया से बचने का उपाय खोजते हैं, कानून की प्रक्रिया से बचने का उपाय खोजते हैं।
कानून की प्रक्रिया से बचने का उपाय खोजते हैं। ठीक है, तो ये आपका प्रवर्तन निदेशालय से जुड़ा हुआ मामले था। ठीक है, काफी कुछ मैंने आपको मेन मेन चीजें डिस्कस करा दी। बाकी देखो फेरा और फेमा के बारे में वहां पे पढ़ लेना, थोड़ा बहुत मैंने आपको बता दिया है। तो निदेशालय आपका 1956 में बना था, पहले फेरा के नियमों को देखता था, फेमा के नियमों को देखता है और सारी चीजें आपको बता दी। तो ये आपका ED से जुड़ी हुई सामान्य जानकारी है और इसी से आपसे क्वेश्चन पूछेगा। आपको ये दोनों अधिनियम याद रखने हैं। ठीक है, इसकी देखो विशेष अदालतें भी होती हैं, मतलब प्रवर्तन निदेशालय की अदालतें भी होती हैं दंडनीय कार्यालयों को लेकर के। जैसे कोई भी मैटर होता है तो ED का अपना खुद का न्यायालय होता है। ठीक है, और इस न्यायालय में इसको विशेष न्यायालय बोलते हैं, स्पेशल कोर्ट होती है, वहीं पर पूरा मामला चलाया जाता है। ठीक है, तो स्पेशल कोर्ट होती है प्रवर्तन निदेशालय को लेकर के और इनकी अपील की जा सकती है। ठीक है, उच्च न्यायालय में इनकी अपील भी की जा सकती है। तो स्पेशल कोर्ट भी इसके साथ जुड़ी होती है, जैसे सीबीआई की भी कोर्ट होती है, वैसे ही प्रवर्तन निदेशालय की भी कोर्ट होती है। ठीक है, और इससे कई सारे जो है आपके अंतर्राष्ट्रीय संस्थान जुड़े भी हुए हैं, जैसे वित्तीय कार्रवाई कार्यबल है, मनी लॉन्ड्रिंग एशिया प्रशांत समूह है, या कोई भी यूरेशियन समूह है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी जो जितने भी संस्थान है ना, जो इस तरीके के मैटर देखते हैं, उनसे भी संपर्क बना करके संस्था रखती है अपना। ठीक है, तो ये प्रवर्तन निदेशालय से जुड़े हुए पक्ष थे और मुझे नहीं लगता इसके अलावा कुछ आपको बहुत ज़्यादा जानने की जरूरत है। बाकी यदि करंट में कुछ भी न्यूज़ आती है तो आप उस पर ध्यान रखिए, थोड़ा सा देखते रहिए। कोई भी मुद्दा मैटर ED को लेकर आता है, ED के दुरुपयोग का मामला भी कई बार जो है चर्चा में रहता है, तो एक बार वो आप जब न्यूज़ में पढ़ते रहेंगे तो उससे आपको आइडिया हो जाएगा। ठीक है, तो आज के सेशन को यहीं तक रखेंगे, प्रवर्तन निदेशालय के जुड़े हुए विषय वस्तु तक। ठीक है, चलिए।